हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार सदा रहें हमारे साथ। सब्सक्राइब करें tilak.
पाप पुण्य की परिभाषा मैं नहीं जानता देवी Ganga. मैं तो केवल इतना जानता हूं कि असुरों ने कोई पाप नहीं किया है, और यदि उन्होंने पाप भी किया है तो आप उन्हें निष्पाप करने असुर लोक क्यों नहीं आई?
समय आने पर मैं अवश्य असुरलोक आ जाऊंगी वत्स।
तो समझ लीजिए देवी, समय आ गया है। इस तारक के कारण आपको असुर लोक आना ही होगा। ओ देवी Ganga, प्रणाम।
कल्याणमस्तु।
देवी Ganga, आपके इस दर्शन का प्रयोजन?
वत्स तारक, ब्रह्मा जी से तुमने जो वरदान प्राप्त कर लिया है उसके लिए मैं तुम्हें बधाई देने आई हूं।
<laughs>
आशा है तुम इस वरदान का उपयोग और प्रयोग सृष्टि के हित में और सृष्टि के विकास के लिए करोगे।
हाँ देवी Ganga, मैं इस वरदान का उपयोग सृष्टि के हित में और सृष्टि के विकास के लिए ही करूंगा, परंतु यह सृष्टि देवताओं के लिए नहीं होगी, असुरों के लिए होगी। इसके पश्चात असुर जो चाहेंगे वही होगा, और देवताओं की इच्छा के अनुसार कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं।
सृष्टि का निर्माण देवताओं और दैत्य दोनों के लिए किया गया है तारक।
परंतु मैं चाहता हूं कि यह सृष्टि केवल असुरों की हो। देवताओं ने हमसे सदा छल कपट किया है, और आपने भी देवताओं को ही सहयोग दिया है देवी।
ये तुम्हारा भ्रम है वत्स।
भ्रम है? क्या आपने हमारे पूर्वज राजा प्रहलाद को भ्रमित नहीं किया था? क्या आपने राजा बलि को बहकाया नहीं था? आप ही के कारण असुरों का अस्तित्व क्षीण हो गया है देवी, क्षीण हो गया है।
ये कैसी बातें कर रहे हो वत्स? मेरा प्रादुर्भाव ही तो दूसरों की भलाई के लिए किया गया है। मैं पापियों को निष्पाप करती हूँ।
पाप पुण्य की परिभाषा मैं नहीं जानता देवी Ganga. मैं तो केवल इतना जानता हूं कि असुरों ने कोई पाप नहीं किया है, और यदि उन्होंने पाप भी किया है तो आप उन्हें निष्पाप करने असुर लोक क्यों नहीं आई?
समय आने पर मैं अवश्य असुरलोक आ जाऊंगी वत्स।
तो समझ लीजिए देवी, समय आ गया है।
इस तारक के कारण आपको असुर लोक आना ही होगा। हमारे पूर्वजों ने जो चाहा था अब वही होगा, वही होगा, वही होगा, वही होगा।
तुम्हारा कल्याण हो वत्स।
<laughs>